नमस्कार दोस्तों, ये नंबर सीरीज का प्रैक्टिस सेट वन है। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर क्वेश्चन को देख पा रहे होंगे, ये हमारा क्वेश्चन मार्क है। इसी क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सी संख्या आएगी आपको फाइंड आउट करना है। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर दोस्तों देखिए फोर है, यहाँ एट है, यहाँ ट्वेंटी वन है और यहाँ पर फिफ्टी नाइन है। हमें दोस्तों यहाँ पर कोई भी डायरेक्ट रिलेशनशिप नजर नहीं आ रहा है इस नंबर सीरीज में, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, हम डिफरेंस निकालेंगे। एट माइनस फोर करेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, फोर आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों देखिए ट्वेंटी वन माइनस एट करेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, ये आ जाएगा हमारा thirteen. Fifty nine minus twenty one करेंगे ये आ जाएगा हमारा थर्टी एट। यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन मार्क है तो ये डिफरेंस कितना आएगा, question mark minus fifty nine आएगा, आएगा कि नहीं आएगा। अब दोस्तों आप देखिए यहाँ पर फोर है, यहाँ थर्टीन है और यहाँ पर थर्टी एट है। यहाँ पर कोई भी रिलेशनशिप नहीं बनना है, तो हम दोस्तों क्या करेंगे, एक बार फिर से डिफरेंस निकालेंगे। देखिए थर्टीन माइनस फोर किए तो कितना आया, नाइन आ गया। यहाँ पर दोस्तों फिर से डिफरेंस निकालेंगे, थर्टी एट माइनस थर्टीन किए तो कितना आ गया, ट्वेंटी फाइव आ गया। यहाँ पर दोस्तों क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा आपका question mark minus fifty nine minus thirty eight आ जाएगा, डिफरेंस आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप रिलेशनशिप देखिए, क्या रिलेशनशिप बनना है। यहाँ पर कितना है, नाइन है, यहाँ पर क्या है, ट्वेंटी फाइव है। ये दोस्तों नाइन क्या हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। दोस्तों ये ट्वेंटी फाइव क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका फाइव का स्क्वायर। यहाँ देखिए दोस्तों थ्री है, यहाँ फाइव है, तो यहाँ पर सेवन का स्क्वायर आना चाहिए था, आना चाहिए था कि नहीं आना चाहिए था, आना चाहिए था, हाँ या ना। दोस्तों ये सेवन का स्क्वायर क्या है, फोर्टी नाइन है, और ये फोर्टी नाइन किसके बराबर है, तो फोर्टी नाइन इसके बराबर है। हम यहाँ पर इसके बराबर लिख देंगे, question mark minus fifty nine minus thirty eight is equal to क्या हो जाएगा, फोर्टी नाइन आ जाएगा। ये दोस्तों क्वेश्चन मार्क की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी, क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आ जाएगी forty nine plus thirty eight plus fifty nine, इसको जोड़ देंगे तो ये हमारे क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आ जाएगी। नौ दूनी अठारह, अठारह और आठ कितना आ जाएगा दोस्तों, छब्बीस आएगा। चार दो छः, छः तीन नौ और नौ पाँच कितना हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा, एक सौ छियालीस आ जाएगा। तो आपका करेक्ट आंसर दोस्तों क्या हो गया, ए हो गया। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन करते हैं। दोस्तों इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क है, इसी क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सी संख्या आएगी आपको फाइंड आउट करना है। तो चलिए दोस्तों इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। यहाँ पर दोस्तों टू है, यहाँ टू है, यहाँ फाइव है, यहाँ थर्टीन है, यहाँ पर ट्वेंटी एट है। हमें दोस्तों यहाँ पर डायरेक्ट कोई भी रिलेशनशिप नजर नहीं आ रहा है, तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, हम पदों का डिफरेंस निकालेंगे। हम लोग क्या निकालेंगे, डिफरेंस निकालेंगे। ये कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है।
यहाँ पर दोस्तों कितना आएगा, फाइव माइनस टू करेंगे तो आ जाएगा थ्री, ये थर्टीन माइनस फाइव करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, एट आ जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर ट्वेंटी एट माइनस थर्टीन करेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, ये हमारा फिफ्टीन आ जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों क्या आ जाएगा हमारा, ये आ जाएगा हमारा question mark minus twenty eight आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, इतना क्लियर है। अब दोस्तों आप यहाँ पर देखिए जीरो है, यहाँ पर थ्री है, यहाँ एट है, यहाँ पर फिफ्टीन है। यहाँ पर हमारा कोई भी डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं बनना है। तो हम लोग दोस्तों क्या करेंगे, एक बार फिर से डिफरेंस निकालेंगे। थ्री माइनस जीरो करेंगे तो थ्री आएगा, एट माइनस थ्री करेंगे तो हमारा ये फाइव आएगा, फिफ्टीन माइनस एट करेंगे तो दोस्तों ये हमारा सेवन आएगा। और यहाँ पर दोस्तों कितना आएगा, ये आ जाएगा हमारा question mark minus twenty eight minus fifteen आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। अब दोस्तों आप यहाँ पर देखिए थ्री है, फाइव है, सेवन है, प्लस टू हुआ है यहाँ पर, यहाँ पर भी प्लस टू हुआ है, यहाँ पर भी प्लस टू होगा। तो जब सेवन प्लस टू करेंगे तो कितना आएगा, नाइन आएगा। और नाइन किसके बराबर है, नाइन बराबर है question mark minus twenty eight minus fifteen is equal to कितना है, नाइन है। तो दोस्तों इसको सॉल्व करेंगे तो इससे हमारी क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी, twenty eight plus fifteen plus nine, ये कितना हो जाएगा दोस्तों, twenty eight plus twenty four, twenty eight plus twenty four करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, ये आ जाएगा हमारा फिफ्टी टू। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से प्रत्येक प्रश्न में एक श्रृंखला दी गई है जिसमें एक पद क्या है, गलत है, उस गलत पद को आपको फाइंड आउट करना है। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं गलत पद को हम लोग कैसे निकालते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप नंबर सीरीज देख पा रहे होंगे। नंबर सीरीज में हम सबसे पहले क्या करेंगे, रिलेशनशिप फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पर दोस्तों देखिए 15 है, 16 है, 22 है, 29 है और यहाँ पर 45 है। यहाँ पर कोई भी डायरेक्ट कोई भी रिलेशनशिप यहाँ पर नहीं है। तो हम लोग दोस्तों क्या करेंगे, सबसे पहले हम डिफरेंस निकालेंगे। देखिए 16 माइनस फिफ्टीन किया तो कितना आया, 1 आया। 22 माइनस सिक्सटीन किया तो कितना आया दोस्तों, 6 आया। और 29 माइनस ट्वेंटी टू किया तो यहाँ पर आपका 7 आया। और 45 माइनस ट्वेंटी नाइन किया तो यहाँ पर दोस्तों आपका 16 आया। और 70 माइनस फोर्टी फाइव किया तो यहाँ पर आया आपका 25। अब दोस्तों आप यहाँ पर देखिए 1 है, यहाँ 6 है, यहाँ पर 7 है, यहाँ पर 16 है और यहाँ पर कितना है, 25 है। ये 25 क्या है दोस्तों, 5 का स्क्वायर है। ये 16 क्या है दोस्तों, 4 का स्क्वायर है। और ये 1 क्या है दोस्तों, 1 का स्क्वायर है। दोस्तों अगर इस सीरीज को कंप्लीट करना है तो यहाँ पर 2 का स्क्वायर होना चाहिए और यहाँ पर ये 3 का स्क्वायर होना चाहिए। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
अब दोस्तों यहाँ पर टू का स्क्वायर कब होगा, जब यहाँ पर डिफरेंस कितना है, फोर आए, और यहाँ पर डिफरेंस कितना आए, नाइन आए। आए कि नहीं दोस्तों? इतना क्लियर है दोस्तों। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा जो पैटर्न है वो पैटर्न कहाँ पर गड़बड़ हो रहा है, यहाँ पर हो रहा है। यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ करेक्ट है, यहाँ भी करेक्ट है और यहाँ भी करेक्ट है। अगर दोस्तों ये हमारा डिफरेंस सही है, इसका मतलब है हमारे वो संख्याएं भी सही हैं जिससे ये हमने डिफरेंस निकाला है। इसका मतलब हमारा वन डिफरेंस किससे आया था, फिफ्टीन और सिक्सटीन से आया था। इसका मतलब दोनों संख्या यहाँ पर करेक्ट है। फाइव का स्क्वायर कहाँ से आया था दोस्तों, हमारा सेवेंटी और फोर्टी फाइव से आया था। अब दोस्तों ये फोर का स्क्वायर मतलब सिक्सटीन कहाँ से आया था, ट्वेंटी नाइन से और फोर्टी फाइव से आया था। तो दोस्तों हमारी कौन सी एक संख्या बच गई है, तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर ये ट्वेंटी टू बच गया है। इसका मतलब ये ट्वेंटी टू जो पद है वो रॉन्ग है। आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। दोस्तों आप सोच रहे होंगे सर ये ट्वेंटी टू की जगह आएगा क्या, एकदम बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर दोस्तों हम ट्वेंटी टू की जगह क्या नंबर आएगा वो फाइंड आउट करते हैं। यहाँ पर दोस्तों देखिए सिक्स है, हमें यहाँ पर चार लेके आना है। कैसे लेके आएंगे, तो सिक्सटीन प्लस चार करेंगे ये आ जाएगा ट्वेंटी। इसका मतलब है दोस्तों ये हमारा ट्वेंटी टू की जगह क्या आएगा, ट्वेंटी आएगा। अब देखिए दोस्तों ट्वेंटी माइनस सिक्सटीन करेंगे तो फोर आ जाएगा और ट्वेंटी नाइन माइनस ट्वेंटी करेंगे तो हमारा यहाँ पर कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। एकदम कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी। चलिए दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क है, इसी क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। इस क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा आपको ये फाइंड आउट करना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए टू है, यहाँ पर देखिए सेवन है, ट्वेंटी सेवन है, एक सौ सात है और एक सौ सत्ताईस है। यहाँ पर दोस्तों हमें कोई भी डायरेक्ट रिलेशनशिप नजर नहीं आ रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, डिफरेंस निकालेंगे। सेवन माइनस टू करेंगे तो कितना आएगा, फाइव आएगा। ट्वेंटी सेवन माइनस सेवन करेंगे तो ट्वेंटी आएगा। एक सौ सात माइनस ट्वेंटी सेवन करेंगे तो दोस्तों हमारा एट्टी आएगा। और चार सौ सत्ताईस माइनस एक सौ सात करेंगे तो दोस्तों ये कितना आ जाएगा हमारा, ये आ जाएगा हमारा तीन सौ बीस। और यहाँ पर दोस्तों डिफरेंस निकालेंगे तो ये कितना आएगा, ये आ जाएगा क्वेश्चन मार्क माइनस चार सौ सत्ताईस। इतना क्लियर है दोस्तों, हाँ या ना। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए फाइव है, ट्वेंटी है, एट्टी है, तीन सौ बीस है। यहाँ पर कोई आपको रिलेशनशिप नजर आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों पांच सभी में कॉमन है। यहाँ पर दोस्तों देखिए फाइव इंटू वन, यहाँ पर देखिए फाइव इंटू फोर, यहाँ पर देखिए दोस्तों फाइव इंटू सिक्सटीन, यहाँ पर देखिए दोस्तों फाइव इंटू कितना है ये सिक्सटी फोर है। इतना क्लियर है, मतलब कि ये दोस्तों क्या है, फाइव इंटू वन का स्क्वायर है, ये दोस्तों ये फाइव इंटू टू का स्क्वायर है, ये क्या है फाइव इंटू फोर का स्क्वायर है और यहाँ पर फाइव इंटू एट का स्क्वायर है। अब दोस्तों यहाँ पर पैटर्न देखिए, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर, एट का स्क्वायर, तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, फाइव इंटू सिक्सटीन का स्क्वायर, क्योंकि हमेशा डबल हो रहा है। तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू क्या हो जाएगी दोस्तों, क्वेश्चन मार्क माइनस चार सौ सत्ताईस is equal to five into sixteen का स्क्वायर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा दोस्तों, ये आ जाएगा हमारा बारह सौ अस्सी। तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू क्या आ जाएगी दोस्तों, क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आ जाएगी एक हजार सात सौ सात। हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, बी हो जाएगा।